आप सभी को सादर शुभ संध्या। शाम का वक्त है, लाइटें जल चुकी हैं, तो आज के ब्लॉग की शुरुआत हो रही है शाम से। आज हमारे पड़ोस में है दो दो शादियाँ। यहाँ पर जो घर दिखाए मैं तो आपको दिखा रही हूँ, यहाँ पर बेटे की शादी है, यानी लड़के की शादी है, तो घर को दुल्हन सा सजा रखा है। ये देखिए हमारे शहर वड्डा का शाम का नज़ारा, बहुत सुंदर सुंदर लाइट्स जली हैं। यहाँ पर भी एक शादी है, तो हम लोग रेडी हो गए हैं अब महिला संगीत में, सॉरी मेहंदी में जाने के लिए। पहले हम जाएंगे लड़की की मेह-, मेहंदी में, वो हमारे घर के नीचे है, और उसके बाद हम जाएंगे लड़के की मेहंदी में। तो जी हम पहुंच गए हैं लड़की की मेहंदी में, उसके अंदर हैं हम अभी। और यहाँ पे मामी लगा रही हैं टीका, क्योंकि शादी के घरों में शहर कोई व्यस्त रहता है, तो वहाँ पर अगर मिल गया तो ये काम हमें खुद ही कर लेने चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। तो यहाँ पर पूरे pahadi अंदाज में बन रहा है खाना, हालांकि आधुनिक चूल्हे में बन रहा है। सब लोग खाना खा रहे हैं और देखिए एक कढ़ाई में कितनी सारी पूरियाँ एक साथ तल रहे हैं और कितनी फटाफट ये पूरियाँ बनाते हैं। तो देखिए हम सब लोग यहाँ पर अब खाना खाने लग गए। खाना बहुत अच्छा बना था, बहुत ही बढ़िया, बहुत अच्छा लगा खाना खा के। और यहाँ पे चल रहा है मेहंदी का डांस। थीम मेहंदी में यही रहती है कि हर कोई हरा पहन के आए। वहाँ से निपटने के बाद अब हम आ गए हैं बेटे की मेहंदी में। यहाँ पर देखो नाचना, अगर आपको अंदर से लग रहा है कि हम डांस करें, अंदर से जोश आ रहा है, तो उसके लिए किसी मंच या स्टेज की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे दीदी और आंटी लोग नीचे पे डांस कर रहे थे और डीजे ऊपर बज रहा था। बहुत बढ़िया लगा इनका, देखिए इनकी जिंदा दिली को देखकर। और हमारी खरकवाल मैम का तो क्या कहना, अलका मैडम तो इतना एंजॉय करती हैं, पूछे मत, एक अच्छा लगता है उनका। देखो चप्पल वाला कोई डांस था तो उन्होंने अपने चप्पल भी दिखा रहे थे। तो सब लोग यहाँ पे बहुत एंजॉय कर रहे थे, बहुत अच्छा लग रहा था। तो देखिए ये है सास और बहू, तो बहू लगा रही है सास के हाथों में मेहंदी और ये उनकी छोटी बहू है, वो अपने हाथों में मेहंदी लगा रही है। ये है भावना मैडम, इन्होंने भी हरी कलर की बहुत सुंदर साड़ी पहनी हुई थी। ये हैं आज के दूल्हे ऋतिक। ऋतिक का यहाँ पे फ़ोटो शूट चल रहा था अपने मम्मी और अपने रिलेटिव्स के साथ। तो रश्मि मैडम लोग यहाँ पे बैठे हुए थे। मैंने सोचा सबको दिखा दूँ एक बार कितने लोग कैमरे की जद में आ पाते हैं। ऑलमोस्ट बहुत सारे लोग कैमरे की जद में आ ही गए। ये है गीता जो मेहंदी लगा चुकी थी और हमारी किरण दी अपने हाथों में ना खुद ही मेहंदी लगा रही थी और बहुत अच्छी मेहंदी लगा रही थी। क्यों किसी का इंतज़ार करना है, खुद ही लगाओ, अपने हाथ है। तो यहाँ पर चल रहा था डांस और मायके में आकर बहनें जब डांस करते हैं बड़ा अच्छा लगता है, बड़े कॉन्फिडेंस के साथ। और यहाँ पे हमारी मुन्नी दीदी लगा रही थी अपने हाथों में, लगवा रही थी मेहंदी।
फाइनली मैं इनकी मेहंदी दिखा रही थी और आंटी तो पहले ही लगा चुकी थी मेहंदी। तो देखो बहुत सुंदर सी मेहंदी उन्होंने लगाई हुई है और उनकी मेहंदी अभी सूखी नहीं है, वो जस्ट अभी लगा के ही आई हुई है। किरण दी ने अब मोर्चा संभाल लिया था कि मैं मुन्नी दी के हाथों की मेहंदी लगाने का, और मैं यहाँ पे आंटी से कुछ बात कर रही थी। मैंने कहा चलो यार एक फ़ोटो तो बनता है। तो गीता मैडम यहाँ पे डांस करने लगी थी, खत लिख दे सांवरिया के नाम बाबू। और ये है हमारी जिंदा दिल दीदी। तो दीदी को देखो, ये तो बहुत अच्छा डांस करती हैं और बहुत जिंदा दिल हैं। तो मैं ले चलती हूँ अब दूल्हे की मम्मी से मिलानी। ये दूल्हे की मम्मी है जो बहुत अच्छी लग रही थी और यहाँ पर आंटी और मैडम ने भी फ़ोटो शूट कराया। अब हमारा हो गया था घर आने का समय, क्योंकि समय ज़्यादा हो गया था।